जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में हम busbar पर बात करने वाले हैं कि busbar kya hoti hai और इलेक्ट्रिकल पैनल में हम busbar का ही use क्यों करते हैं, इसकी जगह हम cable का use क्यों नहीं कर सकते। तो और जो busbar हम चुनते हैं किसी भी पैनल के लिए तो उसका साइज़ हम कैसे पता लगाते हैं कि किस साइज़ की busbar हमें use करनी चाहिए। तो ये सारे डाउट आपको इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। और अगर गलती से कोई भी डाउट रहता है तो आप उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, उसमें हम आपको जवाब ज़रूर देंगे। और जिन भी दोस्तों ने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है वो subscribe भी कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, क्योंकि हम इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियो इस channel पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें कि busbar होती क्या है। तो ये busbar जो होती है वो एक तरह का हमारा कंडक्टर ही होती है। तो इसको हम क्या करते हैं, जो जैसे कॉपर या एल्युमिनियम है तो उसकी इस प्रकार की स्ट्रिप बनाई जाती है। देखिए ये जो स्ट्रिप है इसकी अलग-अलग साइज़ की हम स्ट्रिप को बनाते हैं, इसी को busbar बोला जाता है। और जिस प्रकार से हमारे कॉपर्स के वायर की करंट कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है, उसी प्रकार से हमारे busbar की भी होती है। अगर हमारी कॉपर की busbar है तो उससे ज़्यादा करंट फ्लो करा सकते हैं, और अगर एल्युमिनियम की है तो उसमें हम कम करंट फ्लो करा सकते हैं सेम साइज़ में। तो इसीलिए अगर हम कॉपर की busbar को use कर रहे हैं तो उसमें हमें साइज़ को कम use करना होगा सेम करंट को फ्लो कराने के लिए। अगर हम एल्युमिनियम की busbar का use करेंगे तो उसमें हमें बहुत ज़्यादा उसका साइज़ लेना होगा। मान लीजिए हमें उसका डबल साइज़ लेना पड़ेगा, तब उसमें उतने करंट हम फ्लो करा सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर जो use होने वाली busbar है वो हमारी एल्युमिनियम busbar ही होती है, क्योंकि इसकी जो कॉस्ट है वो बहुत कम होती है कॉपर की तुलना में, इसीलिए इसी को ज़्यादा use किया जाता है। अगर अब बात करें कि जो हम पैनल्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल पैनल होते हैं, उसमें हम cable का क्यों use नहीं कर सकते, busbar का ही use क्यों करते हैं, तो इस फोटो में देख के समझें। तो ये एक हमारी busbar है, तो जितनी करंट हमारी इस busbar में फ्लो हो रही है उतनी करंट को दूसरी जगह भेजने के लिए हमने सेवन cable का use किया है एल्युमिनियम की, जो कि 300 स्क्वायर एम एम की है सिंगल कोर की। तो मान लीजिए अगर हम पैनल में busbar की जगह cable को use करते तो इतने साइज़ की 300 स्क्वायर एम एम की cable के साइज़ के हिसाब से हमें सेवन cable का use करना पड़ता है इतने से busbar की जगह। तो इसीलिए हम पैनल में इसका use नहीं कर सकते। और दूसरे कारण की बात करें तो जो हमारी केबल्स होती है उसमें इतनी मोटी जो cable है उसमें कोई भी जॉइंट लगाना बहुत मुश्किल होता है। तो इसीलिए अगर हमें जो पैनल्स होते हैं उसमें हमें जगह जगह पर कनेक्शन देने होते हैं तो वहाँ पर हम जॉइंट नहीं लगा सकते। तो इसीलिए यहाँ पर busbar का use किया जाता है और busbar में होल किए जाते हैं, और होल करने के बाद वहाँ पर जितने भी हम कनेक्शन दे सकते हैं, जितने भी कनेक्शन कर सकते हैं उसको कनेक्ट कर सकते हैं नट बोल्ट की सहायता से। और ये बिल्कुल लूज़ नहीं रहते, इसको फिक्स टाइट कर दिया जाता है, जिससे इसमें कोई भी हीट प्रोड्यूस नहीं होगी, स्पार्किंग वगैरह नहीं होगी। लेकिन अगर हम cable को use करेंगे तो cable में हम इतने, पहली बात तो जॉइंट भी नहीं लगा सकते इतने सारे, और अगर जॉइंट लगाते भी हैं तो वो हमारे जॉइंट फेल हो जाएंगे, चलेंगे नहीं।
इसीलिए हम इसका use कर सकते हैं। और इसकी बात करें तो जो हमारे पैनल्स हैं उसमें हम इसको जिस प्रकार से पैनल को डिज़ाइन किया जाता है, तो अगर हम केबल्स को लगाएंगे तो इतनी सारी केबल्स हमारे पैनल में नहीं आएंगी। इसके लिए हमें बहुत बड़ा पैनल बनाना पड़ेगा और जो हमारी केबल है उसका साइज़ भी बहुत ज़्यादा लेना पड़ेगा। और जब भी हम किसी पैनल के लिए busbar को चुनते हैं कि हमें कितने साइज़ की busbar use करनी चाहिए, तो उसमें एक चीज़ को और देखा जाता है कि जितनी भी हमारी करंट उसमें फ़्लो हो रही है, अगर लोड में किसी भी प्रकार से अगर हमारा शॉर्ट सर्किट फॉल्ट होता है तो जितनी करंट उससे प्रोड्यूस होगी तो उतनी करंट को भी ये सहन कर पाए। जो जितनी भी करंट उससे आएगी शॉर्ट सर्किट से वो इससे आसानी से फ्लो हो जाए और जो हमारी busbar है वो सेफ रहे, उसमें कोई भी फ़र्क ना पड़े। तो इस हिसाब से इसका use किया जाता है। तो हमारी जो busbar होती है उसकी करंट कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो चलिए हम आपको प्रैक्टिकली बताते हैं कि पैनल में busbar को ही use क्यों करते हैं और जो cable है उसको क्यों use नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पर जो busbar है, हमने busbar को लिया है और यहाँ पर busbar को कई जगह बेंड किया गया है और वहाँ पर कई सारे हमारे जॉइंट्स हैं जो अलग-अलग इक्विपमेंट लगे हुए हैं, उनमें अलग-अलग सप्लाई दी हुई है busbar से। तो देखिए यहाँ पर जो है वो कई कितने सारे बैंड हैं इसमें busbar में, और जो कनेक्शन है वो भी हमारे अलग-अलग इक्विपमेंट से आ रहे हैं। तो अगर इसकी जगह हम cable का use करते तो जो cable है इसका साइज़ बहुत होता या हमारी बहुत सारी cable होती, तो उसमें कनेक्शन करना बहुत मुश्किल होता। और बराबर जिस प्रकार से हमको उसको जगह पैनल में जगह होती है तो cable को उस साइज़ से मोड़ना बहुत मुश्किल होता है। cable को हम मोड़ नहीं सकते हैं जिस प्रकार से हम busbar को मोड़ लेते हैं। और जो इसके कनेक्शन करना भी बहुत मुश्किल होता है क्योंकि हम जो मोटी cable होती हैं उसमें कनेक्शन नहीं कर सकते। जिस प्रकार से हमने busbar में देखिए यहाँ पर जो busbar है उसमें हमने बहुत सारी केबल्स को कनेक्ट किया हुआ है। इस प्रकार से हम busbar में जो cable है उसमें कनेक्शन नहीं दे पाते, जो हमारी इनपुट सप्लाई आ रही है यहाँ से। तो इनपुट अगर हम देते तो बस cable में हम कनेक्ट नहीं कर पाते, इतने सारे कनेक्शन नहीं कर पाते। अगर करते तो उसमें कोई भी लूज़ होता तो लूज़ होने के कारण जो हमारी cable है वो सारी cable जल जाती। लेकिन जो हमारी busbar है वो हमारी सेफ रहती है और उसमें हम होल कर लेते हैं नट बोल्ट की सहायता से। हम कितनी भी cable को वहाँ पर जो cable है वो लग कर लिए जाती है, तो कितनी भी cable हम उसमें कनेक्ट कर सकते हैं एक busbar में, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, busbar उसको करंट को कैरी कर सकती है। तो दोस्तों इतना देख के आप समझ गए होंगे कि busbar का ही use क्यों किया जाता है इलेक्ट्रिकल पैनल में, cable का use क्यों नहीं किया जाता। अगर अब भी आपके मन में कोई डाउट या क्वेश्चन है तो वो आप हमसे कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हैं, हम आपका उसका जवाब ज़रूर देंगे। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है, पसंद आया है तो इसको like share ज़रूर करें। और जो भी दोस्त हमारे चैनल पर अभी नए हों तो वो चैनल को subscribe जरूर कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हम कोई भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही और मिलते हैं आपसे इसी प्रकार की किसी और वीडियो में।